नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Roshan Sah Studypoint पे। और आज की इस वीडियो में हम समझने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास हिस्ट्री का जो चैप्टर नंबर फाइव है, जिसका नाम है yatriyon ke nazariye. ये One Shot Video होगा, एक ही वीडियो में हम पूरे चैप्टर को समझने वाले हैं और बहुत ही डिटेल में मैं आपको चैप्टर समझाने वाला हूँ। Revision सीरीज है, लेकिन पूरे डिटेल में आपको मैं चैप्टर समझा दूंगा। आप सिर्फ इस वीडियो को भी देख लेंगे तो आपका काम हो जाएगा, आप चैप्टर को आसानी से समझ पाएंगे। देखिए, आप लोग अगर Roshan Sahstudypoint में पहली बार आए हैं तो आपको मालूम होगा, मतलब मालूम नहीं होगा कि यहाँ पे आपको एनिमेशन के थ्रू भी पूरे हिस्ट्री के सिलेबस को कंप्लीट कराया गया है। तो आप लोग अगर एनिमेटेड वीडियो, वीडियो देखना चाहते हैं तो इसको भी देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा इस वीडियो को तो भाई कंपलसरी है देखना। yatriyon ke nazariye आपको पता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की वीडियो भी मैंने अलग से बना रखा है इस चैप्टर के ऊपर, है ना। इसमें हमने थ्री मार्क्स के क्वेश्चन, एट मार्क्स के जितने भी क्वेश्चन आते हैं, या फिर अदर्स बोर्ड में जैसे कि फोर मार्क्स में क्वेश्चन आते हैं, फाइव मार्क्स के भी क्वेश्चन आते हैं, तो इन सभी क्वेश्चन को हमने इस वीडियो में ऐड किया है। तो आप इस वीडियो को भी जरूर देखें, प्ले लिस्ट में सारी वीडियो है, ठीक है, अस्सी प्लस वीडियो है प्ले लिस्ट में। तो देखिए, ये जो चैप्टर है आपको पता है yatriyon ke nazariye चैप्टर का नाम है। इस चैप्टर में हम समझने वाले हैं कि जो विदेश से जो यात्री भारत में यात्रा करने आए अलग अलग समय काल में, उन्होंने जो कुछ भी भारत में देखा उसका वर्णन अपने ग्रंथ में किया, अपने अपनी पुस्तकें लिखी उन्होंने, ठीक है। उन पुस्तकों के माध्यम से हम भारतीय इतिहास को किस नज़रिए से देखते हैं, हम भारत को किस नज़रिए से समझ सकते हैं, उसी के बारे में हम इस चैप्टर में समझने वाले हैं। और इन यात्रियों का भारत के प्रति क्या नज़रिया था उसको हम समझ सकते हैं। तो तीन यात्री है, तीनों यात्रियों के पहले में, तीनों यात्रियों के बारे में हम पहले जान लेते हैं। जैसे कि सबसे पहले जो यात्री भारत में यात्रा करने आया इस चैप्टर के अकॉर्डिंग वो अलबिरूनी है, ठीक है। अलबिरूनी जो आया था वो ग्यारहवीं सदी में आया था। कहाँ से आया था? उज्बेकिस्तान में एक शहर है ख्वारिज्म, यहाँ पे उसका जन्म हुआ था, यहाँ से आया था नौ सौ तिहत्तर, ठीक है। उसके बाद लिखित ग्रंथ की हम बात करें तो भैया लिखित ग्रंथ, लिखित ग्रंथ कौन सा है इसका? किताब उल हिंद, ठीक है। किताब उल हिंद नामक पुस्तक किसने रचना की थी। उसके बाद ग्रंथ की भाषा क्या है भैया? ग्रंथ की भाषा की बात करें तो अरबी भाषा में इसने अपनी ग्रंथ की रचना की है। उसके बाद इब्न बतूता की हम बात कर लेते हैं। इब्न बतूता जो दूसरा यात्री रहेगा जिसके बारे में हम इस चैप्टर में जानने वाले हैं, ये चौदहवीं सदी में भारत की यात्रा करने आया था, दिल्ली सल्तनत के समय काल में आया था ये। और जन्म स्थान क्या है? मोरक्को, ठीक है। अभी मैं आपको मैप में भी दिखाने वाला हूँ इनका लोकेशन क्या है, इन देशों का लोकेशन कहाँ कहाँ पे आता है, उसको भी मैं आपको मैप में दिखाने वाला हूँ, टेंशन ना ले आप। तो ये मोरक्को से आया था। लिखित ग्रंथ का नाम क्या है? रिहला, ठीक है। यात्रा वृत्तांत का नाम क्या है? रिहला। और ग्रंथ किस भाषा में लिखी है इसने? तो अरबी भाषा में इस ग्रंथ की रचना की है। उसके बाद हम तीसरे यात्री की बात करेंगे जो रहेगा फ्रांसवा बर्नियर। क्या नाम है? फ्रांसवा बर्नियर। ये सत्रहवीं सदी में आया था, मुगल काल में आया था, ठीक है। और इसका जन्म कहाँ हुआ भाई? फ्रांस में इसका जन्म हुआ है। और लिखित ग्रंथ का नाम क्या है? तो travels in the Mughal empire नामक ग्रंथ की रचना इसने की थी और ये किस भाषा में लिखी गई है? फ्रेंच भाषा में, ठीक है। तो ये तीनों यात्रियों के बारे में इंट्रोडक्शन था जो कि मैंने दे दिया है। इन तीनों ही यात्रियों के बारे में इस चैप्टर, चैप्टर में हम डिटेल में जानने वाले हैं। उन्होंने जो कुछ भी भारत में देखा है, जिन चीज़ों का वर्णन किया है, उसको हम समझने वाले हैं। तो एक बार पहले हम मैप में चलते हैं और मैप में चल के इन ये जहाँ से आए थे वहाँ के लोकेशन को हम जानते हैं। सो प्यारे बच्चों, ये आप विश्व के मानचित्र को देख पा रहे हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अल बिरूनी की। तो आपको पता है अल बिरूनी आया था उज्बेकिस्तान से, ठीक है। अब देखो उज्बेकिस्तान कहाँ है आपका, ये देखो यहाँ पे आप पाकिस्तान अफगानिस्तान के थोड़ा सा ऊपर जाएंगे, ये वाला लोकेशन जो है आपका उज्बेकिस्तान का आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये आया था उज्बेकिस्तान से, जो कि एशिया महाद्वीप में आता है। उज्बेकिस्तान किस महाद्वीप का देश है? एशिया महाद्वीप का है। उसके बाद आपको पता है जो दूसरे यात्री के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है इब्न बतूता। तो इब्न बतूता कहाँ से आया? मोरक्को से आया। ये देखो मोरक्को अफ्रीका महाद्वीप का देश है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा उत्तर अफ्रीका का सबसे आखिरी देश, ये देखो यहाँ पे आप, तो ये देखोगे ये है मोरक्को, ठीक है। उसके बाद फ्रांसवा वर्नियर, जो कि तीसरे यात्री के बारे में हम बात करने वाले हैं, फ्रांसवा वर्नियर है वो। फ्रांसवा वर्नियर कहाँ से आया था? फ्रांस से आया था। ये देखो फ्रांस यूरोप में पड़ जाता है, यूरोपीय महाद्वीप का देश है। तो ये तीनों यात्री जो है आप देखेंगे अलग-अलग महाद्वीपों से आए थे, यानी कि इनकी सोच अलग-अलग रही होगी, है ना। यहाँ इन देशों में रीति रिवाज रहन सहन अलग-अलग रहा होगा, लेकिन भारत को उन्होंने किस तरीके से किस नज़रिए से देखा है उसी के बारे में इस चैप्टर में हम समझने वाले हैं। तो चलते हैं अपनी चैप्टर की पीडीएफ में और सभी टॉपिक को एक एक करके समझना स्टार्ट करते हैं। सो प्यारे बच्चों, हम लोग आ चुके हैं अपनी चैप्टर की पीडीएफ में और इन तीनों ही यात्रियों के बारे में आपको मैंने बता रखा है। अब एनसीईआरटी में जो पहला टॉपिक दे रखा है वहां से हम शुरू करते हैं। तो एनसीईआरटी में पहला टॉपिक है अल बिरूनी तथा किताब उल हिंद, ठीक है। ये हेडिंग है ख्वारिज्म से पंजाब तक टॉपिक है हमारा। इसमें हम सबसे पहले अल बिरूनी की बात करेंगे। तो आपको पता है कि अल बिरूनी का जो जन्म है उज्बेकिस्तान में हुआ था, ख्वारिज्म नामक एक शहर है वहाँ पे हुआ था और सन 973 में हुआ था। जन्म कब हुआ था? 973 में। ख्वारिज्म जो था वो शिक्षा का एक महत्वपूर्ण केंद्र माना जाता था, मतलब यहाँ पे अच्छी शिक्षा प्राप्त उसने की थी। और उसके बाद उसने अल, अल बिरूनी ने क्या किया, सीरिया, फारसी, हिब्रू, संस्कृत इन भाषाओं का ज्ञान उसने प्राप्त किया था। अब होता क्या है कि जो एक हज़ार सत्रह ईस्वी की हम बात करें तो ख्वारिज्म पर आक्रमण होता है। जो महमूद गजनवी था, आप लोगों ने महमूद गजनवी के बारे में सुना भी होगा, जाना भी होगा, पढ़ा भी होगा। तो महमूद गजनवी ने उस वहाँ पे हमला कर दिया, ठीक है, और वहाँ से बहुत सारे विद्वानों को पकड़ के ले आया। ख्वारिज्म से बहुत सारे विद्वानों को बंदी बना लिया और अपनी राजधानी गजनी ले आया, यानी कि अफगानिस्तान ले आया उनको। तो अल बिरूनी भी उनमें से एक था, मतलब कि कहीं ना कहीं बंधक के रूप में यहाँ पे आया था वो, ठीक है। और उसको एक गजनी शहर बहुत पसंद आ गया, इतना ज़्यादा पसंद आ गया कि उसने बाकी पूरा जीवन इसी शहर में बिताया, है ना। सत्तर वर्ष की आयु में अपनी मृत्यु तक उसने अपना पूरा जीवन इसी शहर में बिताया था।
अब गजनी में ही अल बिरूनी का भारत के प्रति रुचि उत्पन्न हुआ, क्योंकि गजनी यानी कि अफगानिस्तान टच में है, भारत के टच में है, ठीक है। तो इस वजह से गजनी में रहते हुए ही उसका भारत के प्रति रुचि उत्पन्न होता है। अब देखिए अट्ठा आठवीं शताब्दी की हम बात करें तो आठवीं आठवीं शताब्दी से ही क्या होता है कि संस्कृत में रचे जो भी रचनाएं हैं, गणित है, ठीक है, जो चिकित्सा संबंधित पद्धति है, खगोल विज्ञान है, उसका अरबी में अनुवाद होने लगा था। तो अरबी अल बिरूनी क्या कर सकता था, भारतीय ग्रंथों को आसानी से समझ सकता था। इससे भी उसका भारत में रुचि बढ़ने लगा था। इसके अलावा अल बिरूनी ने भारत के जो ब्राह्मण थे, पुरोहित थे, विद्वान थे, उनके साथ काफ़ी ज़्यादा समय बिताया, है ना, कई वर्ष बिताए और उसने संस्कृत, धर्म, दर्शन का ज्ञान भी प्राप्त किया। तो इससे भी भारत में उसका इंटरेस्ट जागने लगा। अब सोचा कि भाई भारत की यात्रा मैं करके रहूँगा। उसके बाद अल बिरूनी ने पंजाब और उत्तर भारत के कई हिस्सों की यात्रा भी करना स्टार्ट किया और उसने पंजाब और उत्तर भारत के कई राज्यों की यात्रा उसने की थी, ठीक है। अब भारत में रहते हुए उसने क्या किया, एक पुस्तक की रचना कर दी जिसका नाम क्या है, किताब उल हिंद। ये अल बिरूनी द्वारा लिखी गई और ये अरबी भाषा में लिखी गई थी, आप लोगों को पता है अरबी भाषा में। इसकी अगर हम भाषा की बात करें तो भाषा बिल्कुल सरल और स्पष्ट भाषा में ये ग्रंथ लिखी गई है और इसमें ये एक बहुत ही विशालकाय ग्रंथ है जिसमें बहुत सारी चीज़ों का वर्णन किया गया है। जैसे कि इसमें धर्म और दर्शन का वर्णन है, त्यौहार का वर्णन है, खगोल विज्ञान, खगोल विज्ञान आप समझते हैं ना, अंतरिक्ष के बारे में, कीमिया, रीति रिवाज या रीति रिवाज या उस समय की जो प्रथाएं थी उनके बारे में, ठीक है। कीमिया एक तरीके से I think नियम वगैरह जो होते हैं उसी को कीमिया कहा जाता है, उसका भी वर्णन है। सामाजिक जीवन, भार तौल, ठीक है, माप करने की जो विधि है यानी कि चीज़ों को कैसे मापा जाएगा उसकी विधि, मूर्तिकला, कानून, है ना, इन सब चीज़ों का वर्णन किया गया है। और इसका जो विषय वस्तु है उसको टोटल 80 चैप्टर्स, 80 अध्याय में बांटा गया है, ठीक है। तो 80 अध्याय में लिखा गया है ये पुस्तक। अब देखो लिखने की शैली क्या थी, किस तरीके से अपनी पुस्तक को उसने लिखा है। तो अल बिरूनी क्या करता था, शुरू में एक प्रश्न पूछता था। जैसे कोई भी अध्याय लिख रहा है तो सबसे पहले एक प्रश्न पूछ लिया, उसके बाद सांस्कृतिकवादी सांस्कृतिकवादी परंपराओं पर आधारित वर्णन होता था, मतलब दूसरी संस्कृति का वर्णन करता था। अंत में क्या करता था, तुलना करता था, एक संस्कृति का दूसरे संस्कृति के साथ तुलना किया जाता था। ये विशेष प्रकार की शैली का इस्तेमाल अल बिरूनी ने अपने ग्रंथ में किया था। देखो अल बिरूनी की अगर हम बात करें तो विद्वानों का कहना है कि इसका मुख्य कारण अल बिरूनी के गणित के प्रति झुकाव था, है ना। अल बिरूनी का गणित के प्रति झुकाव ज़्यादा था, उसका इंटरेस्ट जो था वो गणित में बहुत ज़्यादा था। और अल बिरूनी अरबी भाषा का भी प्रयोग करता है, मतलब कि उसने ज़्यादातर ग्रंथ जो अपने ग्रंथ में जो जिस भाषा का इस्तेमाल किया वो अरबी भाषा ही है। वह संस्कृत, पाली, प्राकृत ग्रंथों के अरबी भाषा में अनुवाद तथा रूपांतरण को पढ़ता था। मतलब जितने भी हमारे संस्कृत और पाली तथा प्राकृत भाषा में जो भारतीय ग्रंथ लिखे हुए थे उसका भी अध्ययन उसने किया था। ठीक है, अब हम बात करते हैं इब्न बतूता का रिहला, एक आरंभिक विश्व यात्री। देखो इब्न बतूता की जब हम बात करते हैं तो इब्न बतूता को एक विश्व यात्री कहा जाता है। उसने बहुत सारे जगह की यात्रा की, बहुत सारे देशों की यात्रा की उसने, और उसको एक हठीला यात्री भी बोला जाता है, जिसने बिना थके बिना रुके लगातार यात्रा करता रहा। ठीक है, तो चलिए अब हम शुरू करते हैं इब्न बतूता के बारे में जानना। तो इब्न बतूता ने अरबी भाषा में अपना यात्रा वृत्तांत लिखा है, जिसको हम क्या बोलते हैं, रिहला बोलते हैं। ठीक है, जो रिहला है वो चौथी शताब्दी नहीं होगा, चौदहवीं शताब्दी होगा। ठीक है, यहाँ पे मिस प्रिंट हो गया होगा, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। तो रिहला जो है वो चौदहवीं शताब्दी में जो उपमहाद्वीप का जो सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन है उसकी जानकारी देता है। ठीक है, तो इसका जो जन्म है, इब्न बतूता की हम बात करें तो इब्न बतूता का जो जन्म है वो मोरक्को के तंजीयर नामक शहर में हुआ था। तंजीयर एक शहर का नाम है, वहाँ पे उसका जन्म हुआ था और सबसे शिक्षित और सबसे सम्मानित परिवार में इसका जन्म हुआ था। इसके जो माता पिता थे वो शरिया कानून पर अपनी विशेषज्ञता के कारण बहुत ज़्यादा फेमस थे। मतलब इनके इसके माता पिता को ना शरिया कानून का बहुत अच्छा नॉलेज था, इस वजह से काफ़ी ज़्यादा फेमस था। इब्न बतूता ने कम उम्र में ही साहित्यिक तथा सशक्त रूढ़ी शिक्षा हासिल कर ली थी। मतलब कम उम्र में ही उसने काफ़ी सारे साहित्यिक ग्रंथों को पढ़ा उसने और अच्छी खासी शिक्षा उसने प्राप्त कर ली थी। इब्न बतूता की एक और खासियत ये थी कि वो किताबों में पढ़ने के बजाय किसी जगह पे जाकर उसके बारे में समझना, उसके बारे में अध्ययन करना ज़्यादा पसंद करता था। मतलब उसको यात्रा करने का शौक था स्टार्टिंग से ही। अब देखो, भारत में आने से पहले 1332 से 1333 के दौरान उसने कई जगह की यात्रा की। सबसे पहले उसने मक्का की तीर्थ यात्रा किया, उसके बाद सीरिया गया, इराक गया, फारस गया, यमन गया, ओमान, पूर्वी अफ्रीका, है ना, इन सभी जगह की यात्रा कर डाली उसने भारत में आने से पहले। भारत में कब आया? 1333 में आया। ठीक है, किस रास्ते से आया? तो सिंध के रास्ते, है ना, मध्य एशिया के रास्ते होते हुए वो पहले सिंध पहुंचा। मध्य एशिया के रास्ते होते हुए कहाँ पहुंचा वो? सिंध। सिंध आप लोग समझते होंगे इस समय का जो पाकिस्तान का जो बहुत सारे एरिया है, सिंधु नदी के आसपास का एरिया है, उसको हम क्या बोलते थे? सिंध बोलते थे। तो सिंध पहुंचा मध्य एशिया के रास्ते। फिर उसने दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में सुना था। उस समय दिल्ली सल्तनत के जो सुल्तान थे वो मोहम्मद बिन तुगलक थे। तो मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में उसने काफ़ी ज़्यादा सुना था। उसने सुना था कि जो मोहम्मद बिन तुगलक है ना, वो कला और साहित्य के बहुत ही बड़े संरक्षक है। मतलब जो विद्वान होते हैं उनको संरक्षण प्रदान करते हैं और उसको लगा कि वहाँ कुछ काम भी मिल जाएगा। तो उसने मुल्तान होते हुए, मुल्तान का, मुल्तान और कच्छ के रास्ते होते हुए, यानी कि गुजरात वगैरह की यात्रा करते हुए कहाँ पहुँच गया? दिल्ली पहुँच गया। ठीक है, अब दिल्ली पहुँचा तो भाई दिल्ली पहुँचने के बाद सुल्तान के सामने जाके उसने अपना टैलेंट दिखाया और टैलेंट दिखाने की वजह से दिल्ली के जो सुल्तान थे उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित हो गए और उसको काजी के पद पे क्या कर दिया, नियुक्त कर दिया, यानी कि काजी मतलब कि न्यायाधीश बना दिया। ठीक है, अब कई वर्षों तक वो काजी के पद पे रहा, लेकिन बाद में उसने विश्वास खो दिया। कुछ गलतफहमी उत्पन्न हो गई सुल्तान और मोहम्मद बिन तुगलक के बीच में। ठीक है, और इस वजह से उसको कैद कर लिया गया, उसको बंद कर दिया गया जेल में। अब कुछ समय बाद गलतफहमी जो है वो दूर हो गई और उसको फिर से राजकीय सेवा में ले लिया गया, फिर से उसको नौकरी दे दी गई। ठीक है, फिर 1342 में उसको मंगोल शासक के पास सुल्तान के दूत के रूप में चीन जाने का आदेश दिया गया। तो वो चाइना की यात्रा करने गया कब? 1342 में। उसके बाद इब्न बतूता मालवा तट से मालदीप की तरफ भी गया, मतलब नीचे की तरफ साउथ इंडिया की तरफ भी हो गया। ठीक है, मालदीव में वह 18 महीने तक रहा। ठीक है, काजी के पद पर रहा और फिर उसको श्रीलंका जाने का निश्चय किया, वो श्रीलंका भी गया। फिर मालवा मालवा तट होते हुए मालदीव गया, बंग, बंगाल, असम और चीन की यात्रा उसने की। ठीक है, देखो जहाज के जहाज से होते हुए, जहाज से वो कहाँ गया? सुमात्रा गया और सुमात्रा से एक और जहाज से चीनी बंदरगाह जैतून तक हो गया। ठीक है, जैतून तक भी वो गया। इसके अलावा उसने चीन में यात्रा की ब्रिजिन तक, ब्रिजिंग जो चाइना की राजधानी है, ठीक है, वहाँ भी गया, लेकिन वो ज़्यादा देर तक वहाँ रुका नहीं और उसके बाद तेरह सौ सैंतालीस में उसने घर जाने का निश्चय कर लिया। देखो अब यहाँ पे इतने सारे नाम दे रखे हैं, क्या भैया सभी नाम लिखने की ज़रूरत है? भाई बिल्कुल नहीं, इतने सारे नाम आपको याद भी नहीं होंगे। तो आप दो चार जगह के नाम लिख सकते हो और उसके बाद आप बता सकते हो कि इन सभी चीज़ों से हम समझ सकते हैं कि इब्न बतूता एक हठीला यात्री था और उसने अनेक जगह, अनेक शहर की यात्रा, अनेक देशों की यात्रा उसने की थी। ठीक है, देखिए इब्न बतूता की यात्रा के बारे में तो देखिए जैसे हम बात कर रहे हैं यहाँ पे इब्न बतूता की, है ना, इब्न बतूता की जो यात्रा वृत्तांत है उसकी तुलना मार्को पोलो से की जाती है। मार्को पोलो एक यात्री था इटली का, जो कि तेरहवीं सदी में ही चाइना की यात्रा किया था, है ना। तो इसकी जो या, इसके जो यात्रा वृत्तांत है उसकी तुलना मार्को पोलो से की जाती है इब्न बतूता की यात्रा वृत्तांत का। अब देखिए इब्न बतूता ने जहाँ भी गया वहाँ की संस्कृति, वहाँ के लोग, वहाँ की आस्था, वहाँ की मान्यता के बारे में बड़ा ही सुंदर वर्णन अपने ग्रंथ में किया है, ठीक है। इब्न बतूता ने मुल्तान से दिल्ली की यात्रा में 40 दिन लगता है, ये बात उसने बताई कि अगर हम मुल्तान से दिल्ली तक की दूरी तय करते हैं तो 40 दिन लगता है। अब मतलब इब्न बतूता ये बता रहा है कि उस समय यात्रा करना बहुत ज़्यादा टफ था, ठीक है, क्योंकि कई काफ़ी लंबे समय तक यात्रियों को पैदल चलना होता था। अगर सिंध से दिल्ली की यात्रा करनी है तो आपको 50 दिन का समय लग जाएगा, ठीक है, जबकि ग्वालियर से दिल्ली की दूरी 10 दिन में तय की जा सकती थी। इसके अलावा यात्रा में भाई डाकुओं का हमला हो जाता था, ठीक है, डाकू लोग हमला कर देते थे, इस वजह से भी बहुत सारे यात्री यात्रियों की मृत्यु हो जाती थी। वो बताता भी है कि मुल्तान से दिल्ली की यात्रा में उसके कारवां पर, यानी कि उसका जो ग्रुप था उसके ऊपर डाकुओं का हमला हुआ और उसके कई साथी घायल हो गए। तो ये इससे आप समझ सकते हैं कि चौदहवीं सदी में यात्रा करना बहुत ज़्यादा कठिन था। अगला टॉपिक है जिज्ञासाओं का उपभोग। इसमें बता रखा है कि इब्न बतूता एक हटीला यात्री था। हटीला यात्री क्यों था? क्योंकि उसने बिना रुके थके अनेक जगह की यात्रा की थी, है ना, अफ्रीका, पश्चिमी एशिया, मध्य एशिया, और आपने चाइना की बात किया, इसके अलावा भारत में भी कई जगह की यात्रा उसने की थी, है ना, मालदीव, ठीक है, श्रीलंका, इन सभी देशों की यात्रा की थी और बिना रुके थके किया था, इसलिए इब्न बतूता को एक हटीला यात्री कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक आता है फ्रांसवा वर्नियर, एक विशिष्ट चिकित्सक। तो देखिए लगभग 1500 ईस्वी की हम बात कर रहे हैं तो 1500 ईस्वी में पुर्तगालियों के आने के बाद कई भारतीय सामाजिक रीति रिवाज तथा धार्मिक प्रथाओं के बारे में वृत्तांत लिखे गए, है ना। जब पुर्तगालियों का भारत में आगमन हुआ तो उसके बाद क्या होता है कि बहुत सारे मतलब ऐसे वृत्तांत लिखे गए जिसमें भारतीय समाज, भारतीय रीति रिवाज और प्रथाओं के बारे में जानकारी हमें मिल जाती है। इसमें से एक व्यक्ति का नाम आता है जुसेट रॉबर्टे नोविल, ठीक है। इसने क्या किया था, भारतीय ग्रंथों का यूरोपीय भाषा में अनुवाद किया था। ये नाम याद रख लेना, वन मार्क्स में आ सकता है। सबसे प्रसिद्ध यूरोपीय लेख, लेखक की अगर हम बात करें तो दुआते बरबोसा। बरबोसा जो है उसने दक्षिण भारत की यात्रा की थी और वहाँ के व्यापार और वहाँ के समाज के बारे में विस्तृत विवरण उसने दिया है, मतलब बहुत ही सुंदर वर्णन उसने किया है। इसके अलावा 1600 ईस्वी की अगर हम बात करें तो 1600 ईस्वी के बाद भारत में आने वाले डच, अंग्रेज, फ्रांसीसी यात्रियों की संख्या बढ़ने लग गई थी, मतलब बहुत सारे जो यात्री थे वो भारत की यात्रा करने लग गए थे।
इसके अलावा फ्रांसीसी जोहारी जो बेस्ट बैप्टिस्ट टेवर्नियर, ठीक है, थोड़ा खतरनाक नाम है, ये छह बार भारत की यात्रा किया था इसने, ठीक है, तो ये भी आप याद रख लेना, वन मार्क्स में आ सकता है। यह भारत की व्यापारिक स्थिति से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ और इसने भारत की तुलना ईरान और ऑटोमन साम्राज्य से इसने की थी, ठीक है। तैवर्नियर की मैं बात कर रहा हूँ, एक बर्नियर था, एक तैवर्नियर है, शॉर्ट में आप याद कर सकते हो तैवर्नियर, ठीक है। एक इतावली चिकित्सक था जिसका नाम था मनुकी, ठीक है, वो भारत मतलब यूरोप से भारत आया था और भारत में ही बस गया, दोबारा यूरोप गया ही नहीं, उसको भारत इतना ज़्यादा पसंद आ गया था। इसके अलावा फ्रांसवा वर्नियर की हम बात कर रहे करते हैं तो फ्रांसवा वर्नियर एक चिकित्सक, एक राजनीतिक दार्शनिक तथा एक इतिहासकार था और उसने लगभग 12 वर्ष तक मुगल दरबार में नज़दीकी रूप से जुड़ा रहा। वो दारा शिकोह के चिकित्सक के रूप में भी काम किया था। ये आप यहाँ पे टाइम पीरियड भी बता रखे हैं, लगभग 1656 से लेके 1668 तक, यानी कि 12 वर्ष तक मुगल दरबार से जुड़ा रहा और मुगल दरबार में अपनी सेवा देता रहा। पूर्व और पश्चिम की तुलना देखिए, फ्रांसवा वर्नियर ने भारत में जो कुछ भी देखा उसकी तुलना जहाँ से वो आया था, फ्रांस से आया था, वहाँ से करने की कोशिश करता है। और उसने जो ग्रंथ लिखा अपना travels in the Mughal empire, उसको क्या करता है, वहाँ का जो शासक है, फ्रांस का शासक लुई फोर्टीन, लुई चौदहवें को वो समर्पित कर देता है, ठीक है, और उसको वहाँ पे फिर प्रकाशित किया जाता है। अब देखिए फ्रांसवा वर्नियर ने हर स्थिति में भारत को यूरोप से पिछड़ा हुआ बताया, है ना, भारत की स्थिति दयनीय बताया और उसका ये जो ग्रंथ था वो काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे फेमस भी हुआ। उसका जो ग्रंथ था वो कब प्रकाशित हुआ था फ्रांस में, तो फ्रांस में ये 1670 से इकहत्तर में प्रकाशित किया गया था और अगले पाँच वर्ष में इसको अंग्रेजी में, डच में, जर्मनी, इटली और इटली भाषा में अनुवादित भी किया गया, ट्रांसलेट भी किया गया था। और इसके अलावा 1670 से सोलह सत्रह सौ पच्चीस के बीच में इसका जो वृत्तांत था उसका फ्रांसीसी में आठ बार इसको पुनः मुद्रित भी किया गया, यानी कि उसका जो ग्रंथ था उसको काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे पसंद किया जा रहा था, ठीक है। अगला टॉपिक आता है एक अपरिचित संसार की समझ, अल बिरूनी तथा संस्कृतवादी परंपरा। यहाँ पे हम अल बिरूनी की बात करने वाले हैं। अल बिरूनी जब भारत में आया तब उसको भारतीय इतिहास को समझने में काफ़ी सारी बाधाएं आई, है ना। तो अल बिरूनी जब भारत आया तो उसको भारतीय इतिहास को समझने में जो बाधाएं आई उसकी हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहली जो बाधा थी वो भाषा की थी, है ना। अल बिरूनी को जो आपको पता है कहाँ से आया था, उज्बेकिस्तान से आया था और वहाँ से आया था तो वहाँ पे ज़्यादातर लोग अरबी भाषा बोलते थे, उसको अरबी भाषा का ज्ञान था। लेकिन भारत में जो भाषा चलने लग रही थी उस समय वो संस्कृत भाषा चलने लग रही थी, तो इस वजह से वो भारतीय ग्रंथों को नहीं समझ पाता था। ठीक है, एक समस्या उसकी ये थी। दूसरी समस्या ये थी कि भाई भारत में धार्मिक और सामाजिक प्रथाओं में बहुत ज़्यादा भिन्नता थी। भारत में अलग अलग धर्म, अलग अलग जाति, अलग अलग प्रथाओं को मानने वाले लोग रहते थे। उनको समझना भी अल बिरूनी के लिए काफ़ी ज़्यादा टफ था, है ना। इसके अलावा तीसरा जो समस्या आया उसको, वो था अभिमान। भारत के लोग अभिमानी थे, यानी कि थोड़े से घमंड दिखाते थे और कुछ पूछने पे बहुत सारे लोग बताते नहीं थे, ये भी बात उसने बताया। लेकिन फिर भी उसने भारतीय इतिहास को समझने के लिए, भारतीय समाज को समझने के लिए उसने भारतीय ग्रंथों का इस्तेमाल किया, जैसे कि पुराण है, है ना, भगवत गीता है, पतंजलि की कृतियाँ है, मनुस्मृति है, इन्हीं सब चीज़ों के माध्यम से भारतीय इतिहास को समझ पाया था। उसके बाद अगला टॉपिक आता है अल बिरूनी का जाति व्यवस्था का विवरण। मतलब कि अल बिरूनी ने जाति व्यवस्था के बारे में जो भी विवरण दिया है उसको यहाँ पे हम समझने वाले हैं। तो अल बिरूनी बताता है कि प्राचीन फारस, ठीक है, तो प्राचीन फारस की अगर हम बात करें तो मध्य एशिया का भूभाग पुराने समय में फारस कहलाता था। तो वो बताता है कि प्राचीन फारस में ना चार सामाजिक वर्ग थे। घुड़सवार और शासक वर्ग थे पहले वर्ग में, दूसरे में भिक्षु, अनुष्ठानिक पुरोहित और चिकित्सक आ जाते थे। बस भिक्षु और अनुष्ठानिक पुरोहित को डालो। अब तीसरे में डालना चिकित्सक, खगोल शास्त्री और अन्य वैज्ञानिक, ये तीसरे वर्ग में आ गए। और चौथे वर्ग में आ जाते थे कृषक और शिल्पकार, ठीक है। ये चार वर्ग थे प्राचीन फारस में। अब वो ये चार वर्गों का वर्णन करके अल बिरूनी क्या दिखाना चाहता है? वो दिखाना चाहता है ये जो समाज के आधार पर जो वर्गीकरण है ना, वो केवल भारत तक सीमित नहीं है, बल्कि और दूसरे जगह पे भी किया गया था। लेकिन वो अपवित्रता की मान्यता को ना अस्वीकार कर देता है। जो भारत में आपको पता है जाति व्यवस्था के अंदर अपवित्रता की मान्यता को माना जाता है, उसको अस्वीकार कर देता है। वो कहता है कि हर वह वस्तु जो अपवित्र हो जाता है वो अपनी पवित्रता की मूल स्थिति को दोबारा से प्राप्त कर लेता है। यानी कि अगर कोई भी वस्तु अगर अपवित्र हो भी गई है ना, तो कभी ना कभी पवित्र जरूर हो जाएगी। ये प्रकृति का नियम है। जैसे कि वो एग्जाम्पल दे के समझाता है कि सूर्य की जो रोशनी है ना, वो हवा को स्वस्थ कर दे, स्वच्छ कर देती है। अगर हवा प्रदूषित हो जाए, वायु प्रदूषित प्रदूषित हो जाए, तो सूर्य की किरणें उसको साफ कर देती है। उसी तरफ अगर हम समुद्र में नमक की बात करें तो पानी को गंदा होने से बचाता है। तो ये प्रकृति का नियम है कि कोई भी चीज़ अगर अशुद्ध हो जाता है तो प्रकृति कभी ना कभी उसको शुद्ध जरूर कर देती है। तो ये जो जाति के अंदर जो अपवित्रता की मान्यता है वो पूरी तरीके से प्रकृति के नियम के विरुद्ध है। ये बातें किसने बताई? अल बिरूनी ने। अब इब्न बतूता की हम बात करते हैं। तो इब्न बतूता के बारे में अगर हम बात करें तो उसने नारियल और पान का बड़ा ही सुंदर वर्णन किया है, ठीक है। अब नारियल के बारे में क्या बताता है कि भाई नारियल जो है, नारियल का जो वृक्ष है हूबहू खजूर के वृक्ष जैसा है।
है ना। लेकिन खजूर से भाई खजूर का फल मिलता है, लेकिन नारियल से हमें काष्ठ फल यानी कि मानव के सिर के आकार का फल मिलता है, ठीक है। और पान के बारे में क्या बताता है कि भाई पान का जो, पान की जो लताएं हैं वो बिल्कुल अंगूर की लताओं के समान है, है ना। लेकिन अंगूर को आपको पता है फल के लिए उगाया जाता है, लेकिन पान को उसके पत्तों के लिए उगाया जाता है। और पान के पत्तों में सुपारी वगैरह लगा के उसको चबा के खाया जाता है। इस तरीके से उसने इनका वर्णन किया है। आगे हम बात करते हैं इब्न बतूता और भारतीय शहर। इब्न बतूता ने भारतीय शहरों के बारे में क्या बताया? देखिए, इब्न बतूता ने और फ्रांसवा वर्नियर ने दोनों ने ही भारतीय शहरों का वर्णन किया है, लेकिन इब्न बतूता यहाँ पे अच्छी बातें बताएगा, तारीफ करेगा, लेकिन फ्रांसवा वर्नियर जब आएगा तो भारतीय शहरों की बस बुराई करेगा, है ना। तो देखिए, इब्न बतूता ने बोला कि भारत के शहर उन लोगों के लिए अवसरों से भरे हुए थे, उन लोगों के लिए अवसर से भरे थे जिनके पास इच्छा, साधन और कौशल था। इच्छा मतलब काम करने की इच्छा, साधन यानी कि पैसे वगैरह है थोड़े बहुत, और कौशल यानी कि टैलेंट है उनके अंदर। उनके लिए क्या है भाई, अवसरों से भरे हुए थे। ये शहर घनी आबादी वाले और समृद्ध होते थे, लेकिन कभी-कभी युद्ध में ये शहर नष्ट हो जाते थे, है ना। यहाँ पे भीड़ भाड़ वाले सड़क, चमक दमक वाले रंगीन बाजार थे, जो कि अनेक प्रकार की वस्तुओं से हमेशा भरे रहते थे। दिल्ली को सबसे विशालकाय शहर बताता है और सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर भी बताता है। दौलताबाद भी कम नहीं था। इसके अनुसार दौलताबाद जो कि महाराष्ट्र में है कम नहीं था, दिल्ली को चुनौती देता था हर मामले में, ठीक है। बाजार केवल आर्थिक विनिमय के केंद्र नहीं थे, मतलब कि बाजार में केवल आर्थिक लेन देन नहीं होता था, बल्कि ये सामाजिक और आर्थिक गतिविधि के केंद्र भी माने जाते थे। अधिकांश बाजार में एक मस्जिद होता था, एक मंदिर होता था, है ना। और कई जगह पे ये भी देखा गया कि नर्तक जो है, संगीतकार है, गायक है, उनके लिए अलग से स्टेज बनाया गया, ठीक है। और शहर अपनी संपत्ति का जो बहुत बड़ा हिस्सा था वो गांव से अधिशेष के अधिग्रहण के रूप में प्राप्त करता था। इस लाइन के कहने का मतलब यह है कि शहरों की समृद्धि का कारण ग्रामीण अर्थव्यवस्था थी। गांव की जो कृषि थी, है ना, गांव की कृषि जो थी वो बहुत ज़्यादा उपजाऊ थी, मिट्टी भारत की बहुत ज़्यादा उपजाऊ थी, इसलिए वर्ष में दो फसलें उगाई जा सकती थी और उन्हीं सब चीज़ों की वजह से शहर के लोग व्यापार वगैरह करके कमाते थे, ठीक है। भारत जो था वो एशिया के व्यापार तंत्र से भी जुड़ा हुआ था, ठीक है, और इस वजह से भारत का एशिया के साथ व्यापार होता था। भारत के जो सामान है उसका जो डिमांड है वो मध्य दक्षिण पूर्वी एशिया में बहुत ज़्यादा थी, खास करके जो हमारे शिल्पकारों के जो शिल्पकार है और व्यापारी है उससे बहुत ज़्यादा मुनाफा कमाते थे। भारतीय कपड़े की हम बात करें, है ना, सूती कपड़े की बात करें, महीन मलमल मलमल की हम बात करें, रेशम, जरी, है ना, जड़ी बूटी की अगर हम बात करें तो इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा थी।
अब संचार की एक अनूठी प्रणाली की बात कर लेते हैं। देखिए, इब्न बतूता ने भारत की संचार प्रणाली का भी बड़ा ही सुंदर वर्णन किया है। उसने बोला कि व्यापारियों को प्रोत्साहित देने के लिए राज्य विशेष उपाय करता था, है ना। उसने क्या किया, राज्य यानी कि राज्य यानी कि सरकार ने, यानी कि उस समय के राजा जो है उन्होंने व्यापारिक मार्गों पर सराय बनाया। सराय यानी कि विश्राम गृह जहाँ पे लोग रुक सकते थे, ठहर सकते थे। इब्न बतूता डाक व्यवस्था, डाक व्यवस्था यानी कि जो सूचना को पहुंचाने के लिए जो व्यवस्था अपनाई गई थी उसको डाक व्यवस्था कहते हैं। तो डाक व्यवस्था की कार्यकुशलता को देखकर हैरान रह गया और वो बोलता है कि जो डाक व्यवस्था भारतीय अपनाई गई थी ना, उससे सिंध से दिल्ली की दूरी की अगर हम बात करें तो सिंध से दिल्ली, दिल्ली की दूरी आपको पता है पचास दिन की थी, लेकिन गुप्तचरों की ये जो खबरें थी इस डाक व्यवस्था से मात्र पाँच दिन में की पहुंचाई जा सकती थी। दूसरी तरफ आपको पता है मुल्तान से दिल्ली तक की दूरी चालीस दिन में तय होती थी, लेकिन इस संचार व्यवस्था से या इस व्यवस्था से सूचनाओं को मात्र चार दिन में पहुंचा दिया जाता था। तो इतनी ज़्यादा कार्यकुशल ये संचार व्यवस्था थी। तो भारत में दो प्रकार की संचार व्यवस्था थी, एक है अश्व डाक व्यवस्था, ठीक है। अश्व डाक व्यवस्था को उस समय उल्लुक भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? उल्लुक, ठीक है। जिसमें हर चार मील की दूरी पर एक राजकीय घोड़े द्वारा संचालित होता था। मतलब हर चार मील की दूरी पे एक राजकीय एक मतलब केंद्र बना होता था। और मान लो कि एक घुड़सवार सिपाही है जो कि दिल्ली से जाना चाहता है पटना, ठीक है, मान लो पटना, तो हर चार मील की दूरी पे एक केंद्र बनाया जाएगा और हर केंद्र पे एक घुड़सवार तैनात रहेगा। मान लो यहाँ से भागना स्टार्ट किया, दिल्ली से सूचना लेके भागना स्टार्ट किया, बीच में मान लो कानपुर पड़ता है, तो कानपुर पहुँचने से पहले जो घुड़सवार जो होगा वो क्या करेगा, अपने हाथ में एक घंटी रखेगा, उस घंटे को बजाएगा ताकि यहाँ पहुँचने से पहले बंदा जो है अलर्ट हो जाए। और फिर यहाँ से अगला बंदा भागना स्टार्ट करेगा, वो अगले सेंटर पे पहुँचेगा, सेम काम करेगा, पहुँचने से पहले घंटी बजाएगा ताकि यहाँ वाले बंदे को पता लग जाए कि पीछे से कोई सूचना लेके आ रहा है, है ना। इस तरीके से ये डाक व्यवस्था कार्य करती थी। जैसे डाक कावर होता है ना, आप डाक कावर समझते होंगे, उसी तरीके से ये डाक व्यवस्था भी काम करती थी। पैदल डाक व्यवस्था थोड़ा सा अलग था। पैदल डाक व्यवस्था में पैदल व्यक्ति भागता था, इसको दावा कहा जाता था। क्या कहा जाता था? दावा। हर तीन मील पर अव, अ, अवस्थाई होती थी, मतलब कि एक मील का एक तिहाई, मतलब इन कहने का मतलब ये है कि एक मील पे तीन केंद्र बने होते थे, ठीक है। हर एक मील पे क्या बना होता था? तीन केंद्र, क्योंकि पैदल व्यक्ति कितना दूर तक भागेगा, इसलिए यहाँ पे दूरी को कम कर दिया गया, हर ती, हर एक मील पे तीन केंद्र बना दिया। और उसके बाद सूचनाओं का आदान प्रदान सेम तरीके से होता था, लेकिन इस दावा में यानी कि पैदल डाक व्यवस्था में पैदल व्यक्ति सूचना लेके जाता था, ठीक है। अब आ जाते हैं वर्नियर की हम बात कर लेते हैं, फ्रांसवा वर्नियर और अविकसित पूर्व। देखिए आपको पता है फ्रांसवा वर्नियर ने जो travels in the Mughal empire नामक पुस्तक लिखी, उसमें भारत का वर्णन एक अल्प विकसित देश है ना, एक दयनीय देश के रूप में दिखाया है भारत को।
तो फ्रांसवा वर्नियर ने क्या किया है, भारत का जो चित्रण है वो द्विविपरीतता के आधार पर किया है, है ना। इसका मतलब क्या है कि भारत की तुलना हमेशा यूरोप से विपरीत रूप में किया है, यानी कि आपको पता है कि भारत को हर मामले में यूरोप से पिछड़ा हुआ दिखाने की कोशिश किया है इसने। तो सबसे पहला जो सवाल आता है भूस्वामित्व का प्रश्न आता है, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई इस चैप्टर का। भूस्वामित्व की अगर हम बात करें तो जो फ्रांसवा वर्नियर है वो बताता है कि भारत में ना निजी भूस्वामित्व का अभाव है। अब आपको पता है कि भूस्वामित्व दो प्रकार का होता है, एक निजी भूस्वामित्व और एक होता है राजकीय भूस्वामित्व। राजकीय भूस्वामित्व में भूमि का मालिक राजा होता है और वो अपने सगे संबंधियों में जमीन को बांट देता है। निजी भूस्वामित्व में निजी लोग जो होते हैं उनका जमीन पे अधिकार होता है, यानी कि व्यक्तिगत अधिकार होता है लोगों का। तो फ्रांसवा वर्नियर बताता है कि भारत में ना निजी भूस्वामित्व का अभाव है भैया, यहाँ पे ना राजकीय भूस्वामित्व का प्रचलन है, यानी कि जमीन का मालिक जो है वो राजा है, और राजा क्या करता है, जो सम्राट है वो भूमि का मालिक है और अपने अमीर लोगों के बीच में, अपने सगे संबंधी लोगों के बीच में जमीन को बांट देता है, जो कि अर्थव्यवस्था के लिए और समाज के लिए बहुत ही बुरा है भाई ये, है ना, इसके बुरे प्रभाव होते हैं। अब राजकीय भूस्वामित्व होने के कारण जो भूधारक है, जो जिस जो जमीन पे खेती कर रहे हैं, वो अपने बच्चों को जमीन नहीं दे सकते, इसलिए वो जमीन को बेहतर करने के लिए, जमीन को और ज़्यादा उपजाऊ बनाने के लिए कोई मेहनत नहीं करते हैं, कोई लगन से कार्य कोई नहीं कर रहा, ठीक है। अब निजी भूस्वामित्व के अभाव के कारण एक बेहतर भूधारक वर्ग का उदय नहीं हो पा रहा, इस वजह से भूमि का सही से रख रखाव नहीं हो पा रहा है। ये बात कौन बता रहा है? फ्रांसवा वर्नियर बता रहा है कि निजी भूस्वामित्व के कारण भूमि का सही से देखरेख नहीं हो रहा, इससे सबका शोषण हो रहा है, किसानों का, समाज के सभी वर्गों का जीवन जो है वो पतन के कगार पे आ गया है। सिर्फ राजा को फायदा होता है, ठीक है, राजा क्योंकि टैक्स वसूल रहा है, लेकिन सबका जो जीवन है, आम नागरिक का जो जीवन है वो बद से बदतर हो गया है, है ना। बर्नियर भारतीय समाज को दरिद्र लोगों का समाज बताता है, ठीक है, जहाँ पे क्या है, एक तो भाई बहुत अमीर लोग हैं और दूसरे बहुत गरीब लोग हैं, बीच में मध्यम वर्ग तो है ही नहीं, है ना, यानी कि बीच का जो सामाजिक वर्ग है, मध्यम वर्ग की स्थिति भारत में है ही नहीं, अमीर और गरीब के बीच में कोई मध्यम वर्ग की स्थिति है ही नहीं। यहाँ पे बता रहे हैं, देखो भारत में मध्य की स्थिति के योग नहीं है। बर्नियर जो है मुगल साम्राज्य को देखो किस तरीके से मुगल साम्राज्य का वर्णन करता है। यहाँ के राजाओं को भिखारियों और क्रूर लोगों का राजा बताता है, ठीक है। यहाँ के नगर को गंदी हवा से और खराब हवा से दूषित बताता है। यहाँ के खेत को झाड़ीदार और घातक दलदलों से भरे हुए भरा हुआ बताता है और इन सब का एक ही कारण है राजकीय भूस्वामित्व। अगर राजकीय भूस्वामित्व को ख़त्म कर दिया जाए तो सारी स्थिति ठीक हो जाएगी, ऐसा उसका मानना था। क्योंकि जहाँ से वो आया था, फ्रांसवा वर्नियर जहाँ से आया था, फ्रांस से आया था, वहाँ पे निजी भूस्वामित्व का ही प्रचलन था और इस वजह से उसको ऐसा लगता है कि निजी भूस्वामित्व ज़्यादा बढ़िया था। देखो, फ्रांसवा वर्नियर ने जो बातें बताई उसका मतलब कुछ यात्री जैसे हाँ, एक मिनट, तो अबुल फजल के बारे में आप लोग जरूर जानते होंगे। अबुल फजल जिन्होंने अकबरनामा की रचना की है। तो कई लोग कहते हैं कि भाई मुगल शासक अपने लोगों से बहुत ज़्यादा टैक्स वसूलते थे, बहुत ज़्यादा कर वसूलते थे, लेकिन अबुल फजल इसका वर्णन अलग तरीके से करता है। अबुल फजल जो राजस्व वसूला जाता था, भू राजस्व, उसको राजत्व का परिश्रमिक बताता है, यानी कि राज्य ने जो लोगों के लिए काम किया उसके बदले वो क्या करता है, कुछ लोगों से बदले में माँगता है, है ना, बदले में ली गई मांग है, जो कि राजा लोगों की सेवा कर रहा है, राजा लोगों की सुरक्षा प्रदान कर रहा है, अपनी प्रजा को सुरक्षा प्रदान कर रहा है, उसके बदले लिया गया मांग है, ना कि कोई ये आ, मतलब भूमि पे लिया जाने वाला टैक्स। ठीक है, इस तरीके से उसका वर्णन ये करता है। अब देखिए, जो फ्रांसवा वर्नियर ने जो अपनी बातें कही, अपना विचार जो व्यक्त किया, उसने पश्चिमी विचारकों को काफ़ी ज़्यादा प्रकाशित आ, मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रभावित किया। जैसे कि फ्रांसीसी दार्शनिक है मोंटेस्को, मोंटेस्को को काफ़ी ज़्यादा प्रभावित किया इसके विचार ने। दूसरे जो हमारे हैं कार्ल मार्क्स, कार्ल मार्क्स ने भी इसके सिद्धांत को एशियाई उत्पादन शैली के सिद्धांत के रूप में आगे बढ़ाया। और एशिया में आपको पता है कि ज़्यादातर देशों में क्या होता था कि उत्पादन पे राज्य का नियंत्रण होता था। इस चीज़ के खिलाफ कहीं ना कहीं कार्ल मार्क्स ने अपना आवाज़ उठाया और इसके लिए इसके वृत्तांत का इस्तेमाल किया था। अब अगला टॉपिक आता है एक अधिक जटिल सामाजिक सच्चाई। ठीक है, एक अधिक जटिल सामाजिक सच्चाई किसके बारे में बता रहे हो? तो ये भारतीय शिल्पकारों के बारे में है। ये भी फ्रांसवा वर्नियर बताता है भारतीय शिल्पकारों के बारे में एक अधिक जटिल सामाजिक सच्चाई कि भारतीय शिल्पकारों के जो उत्पादन है उनको बेहतर करने के लिए, उनके उत्पादन को बेहतर करने के लिए राज्य द्वारा कोई सहायता नहीं मिलता, लेकिन उनके मुनाफे का अधिग्रहण राज्य द्वारा कर लिया जाता है। जो उनका मुनाफा, वो सामान को बेच के जो मुनाफा कमाते हैं उस पर राज्य अपना अधिकार जता लेता है। ठीक है, और इसलिए उत्पादन हर जगह कम होता जा रहा है। साथ ही साथ भारत जो है पूरे विश्व से बड़ी मात्रा में जो बहुमूल्य धातु भारत में आती है, क्योंकि जो उत्पादन का जो व्यापार मतलब जो निर्यात होता है वो सोने चांदी के बदले होता है। ठीक है, इस वजह से बहुमूल्य धातु है वो भारत में आते हैं, लेकिन इससे फ़ायदा केवल राजकीय वर्ग को होता है, राजाओं को होता है, जो भारत के शिल्पकार है उनका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। भारतीय नगरों के बारे में क्या बोलता है, देखिए बताता है कि भारत में जो उस समय थे पंद्रह प्रतिशत लोग जो थे वो नगर में रहते थे, जो कि यूरोपीय आबादी से भी ज़्यादा थी, मतलब यूरोप से ज़्यादा लोग उस समय भारत में नगरों में रहते थे। लेकिन भारतीय नगर को क्या कहता है, भारतीय नगर को शिविर नगर कह देता है। शिविर न, शिविर नगर का मतलब क्या है कि एक ऐसा नगर जो कि आप टेंट वगैरह टाइप में मतलब अस्तित्व में आते थे, और फिर वो लुप्त हो जाते थे एकदम से। मतलब जहाँ पे राजकीय दरबार लगता था ना, शिविर नगर से उसका मतलब ये था कि जहाँ राजकीय दरबार लगाए जाते थे, जहाँ राजा अपना राजकीय दरबार लगाता था, वहीं पे नगर अस्तित्व में आते थे। और जैसे ही राजकीय दरबार कहीं और चला गया, राजा का दरबार कहीं और चला गया, ये नगर लुप्त हो जाते थे। लेकिन ये बात पूरी तरीके से सत्य नहीं है। वास्तव में उस समय अनेक प्रकार के नगर प्रसिद्ध में थे, मतलब अस्तित्व में थे, जैसे कि उत्पादन केंद्र के आसपास विकसित हुई, कुछ व्यापारिक नगर थे, कुछ बंदरगाह के आसपास विकसित हुए थे। अब ऐसा थोड़ी नहीं कि बंदरगाह अलग चला जाएगा उठ के कहीं, बंदरगाह तो वहीं रहेगा, है ना। कोई धार्मिक केंद्र के रूप में विकसित हुए बहुत सारे नगर थे जो कि, और कुछ तीर्थ स्थल के रूप में विकसित हुए थे, तो उन नगरों को आप कहाँ उठा के लेके चले जाओगे? तो ये बात जो है वो गलत सिद्ध होता है कहीं ना कहीं, ठीक है। अब इन नगरों में भाई व्यापारी होते थे, बहुत सारे धनी लोग होते थे, नगर सेठ होते थे, ठीक है, जो कि पूरे व्यापार को कंट्रोल किया करते थे, उन्हीं के बारे में इसमें बता रखा है इन सभी पॉइंट्स में, ठीक है। चलिए अब हम इस चैप्टर के आखिरी टॉपिक की बात कर लेते हैं, महिलाएं, दासियाँ, सती तथा श्रमिक। इसमें दास व्यवस्था के बारे में बता रखा है। तो इब्न बतूता ने दास व्यवस्था का वर्णन किया है। इब्न बतूता आपको पता है कब आया था? चौदहवीं सदी में आया था, ठीक है। तो चौदहवीं सदी की बात करें तो वो बताता है कि बाजार में दासों को किसी अन्य वस्तुओं की तरह खुलेआम खरीदा जाता था और बेचा जाता था और भेंट के रूप में यानी कि गिफ्ट के तौर पे दिया जाता था। इब्न बतूता जब सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के लिए कुछ भेंट खरीद रहा था तो भेंट के रूप में उसने घोड़े, ऊँट और दास खरीद लिए ताकि उसको भेंट में दे सके इन चीज़ों को। उसने मुल्तान के गवर्नर के लिए किशमिश के बादाम के साथ एक दास घोड़ा और आ, मतलब एक दास और घोड़ा उसको भेंट में दिया था। वो इब्न बतूता बताता है कि मोहम्मद बिन तुगलक नसरुद्दीन नामक धर्म उपदेशक की बातों से इतना ज़्यादा प्रभावित हो गया, मतलब एक धर्म उपदेशक है जिसका नाम है नसरुद्दीन, उसके बाद से इतना ज़्यादा प्रभावित हुआ कि उसको एक लाख टके और दो सौ दास दान में दे दिए। तो इससे भी समझ में आता है कि दासों को सरेआम ऐसे ही आप किसी को भेंट में दे सकते थे। इब्न बतूता बताता है कि दासों में काफ़ी ज़्यादा अंतर थे। सुल्तान अपने अमीरों पर नज़र रखने के लिए दासियों की नियुक्ति करता था, ठीक है। और इसके अलावा दासों को ज़्यादा घरेलू काम के लिए इस्तेमाल किया जाता था। जो दास होते थे उनका घरेलू काम के लिए इस्तेमाल होता था। दासों की कीमत विशेष रूप से उन दासियों दासों की कीमत विशेष रूप से उन दासियों से कम होती थी जो कि घरेलू कामकाज के लिए बहुत ज़्यादा मतलब उपयोगी होती थी, आवश्यक होती थी। तो उनको मतलब दासियों को ज़्यादा पैसे मिलते थे।
ज़्यादातर परिवार वाले जो कि मतलब दास को रखने में सक्षम थे, वो अपने पास एक न एक दास ज़रूर रखते थे। इसके अलावा आपको पता है फ्रांसवा वर्नियर ने सती प्रथा के बारे में विवरण दिया है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि जो सती प्रथा है यहाँ पे लाह, तो सती प्रथा का मतलब आपको पता है कि भाई पति के मृत्यु के बाद उसके चिता में उसके साथ उसकी पत्नी को भी जला दिया जाता था, उसको हम सती प्रथा कहते हैं। तो फ्रांसवा वर्नियर ने लाहौर की बात की है कि वहाँ पे एक बालिका है, उसको किस तरीके से सती किया जा रहा है और उस समय वो देख नहीं पाता है, है ना, वो सब चीज़ें उसको रुला देती है कहीं ना कहीं, आंखों से आंसू आ जाता है उसके, ऐसा कुछ वर्णन उसने किया, बॉक्स में बता रखा है वैसे इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में। तो आप अगर एनसीईआरटी बुक को पढ़ते हैं तो बॉक्स से आप देख सकते हैं, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन यहाँ से नहीं आएगा। आपको पता है कि जितने भी एनसीईआरटी में बॉक्स दे रखे हैं वहाँ से आपके लॉन्ग क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, तो इसीलिए मैंने इस पीडीएफ में उस टॉपिक को ऐड नहीं किया है। लेकिन फिर भी सती प्रथा के बारे में आप लोग जानते हैं तो आप लोग आसानी से इसका वर्णन कर भी सकते हैं, ठीक है। हाँ, यहाँ पे बता रखा है नीचे देखो, सती प्रथा के बारे में बता रखा है कि एक विधवा बच्ची को उसने जलते हुए देखा था, ठीक है, ये और वो जो थी वो मात्र बारह वर्ष की थी और उस बच्ची को जिंदा जला दिया गया, उसके हाथ पैर बांध के उसको आग में फेंक दिया गया था। मतलब अगर कोई नहीं भी जा रही होती थी, जैसे कोई बालिका है कम एज की है, वो मरना नहीं चाहती है, तो लोग जो ज़्यादा एज की जो महिलाएं होती थी उसको लाठी डंडे से मार मार के अधमरा करके उसको चिता में फेंक देते थे, उसको सती करने के लिए मजबूर, सती बनने के लिए उसको मजबूर कर देते थे, ठीक है। तो ये सती प्रथा के बारे में था। उम्मीद करता हूँ आज की इस वीडियो में जितने भी टॉपिक मैंने समझाया है आपको समझ में आ गया होगा। थोड़ा तेज़ चलना पड़ता है क्योंकि वीडियो ज़्यादा स्लो चलूँगा तो ज़्यादा लेंदी हो जाएगा, एक घंटे की हो जाएगी, है ना। तो मैं कोशिश करता हूँ कि चालीस पैंतालीस पचास मिनट में एक चैप्टर कम से कम आपको कंप्लीट करा दूँ, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो भाई वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि हमारे चैनल पे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं फिर आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।